नमस्कार दोस्तों श्वागत है आपका हमारी यूट्यूब चैनल में दोस्तों कैसे हैं आप सब आसा है उम्मीद है आप सब अच्छे होंगे शुष्ष्थ होंगे मस्त होंगे दोस्तों आज हम जो है एक बहुत ही तेजी से फैल रहे बीमारी के बारे में बात करने वाले है से लोग प्रभावित है कुछ लोग दोस्तों इसके लक्षण को जान पा रहे ह। बवा दबाई ले रहे हैं तो यह चलिदी से जो है क्यों यहां कुछ लोग दोस्तों इसके लक्षण को जान ही नहीं पा रहे हैं कि यह या फ्लू है या फिर जो है कोई शामान ने नहीं की problem है, दोस्तो सबसे पहले हम आपको बताएंगे की आई-फ्लू का लक्षन क्या-क्या है, तो दोस्तो आई-फ्लू का जो basically लक्षन देखने को मिला है मरीजों में, वह है आखों का लाल होना, खुजली होना, आखों से पानी आना, आखों में शूजन होना, आँखों में चुभन होना, साथ ही साथ आँखों में चीप-चीपा और तरल गंदगी जमा हो जाना, तो ये सारे दोस्तो आइफलू के लक्षण है, आप दोस्तो ध्यान से सुने होंगे, कई सारे लक्षण है आइफलू के, तो इसमें से अगर कोई भी अगर होन जाता है तो किस तरह से क्योर करेंगे इसको किस तरह से ठीक करेंगे कौन सी मेडिसिन लेंगे तो दोस्तो होमेवपैथिक में इसकी सटीक और सबसे बहतरीन मेडिसिन है जो की बहुत ही आराम से बहुत ही बिना जो है जहमेले के आपको कहीं भी किसी भी मेडिकल जो पर मिल जाएगी दवा का जो है नाम बता दें दोस्तों तो इस दवा का नाम आई व्राइट है आई व्राइट दोस्तों वीजल होमे उपैथी कंपनी की बनाई हुई मेडिसिन है और यह जो है सेनेरिया मार्टीमा युक्त है यानि कि दोस्तों इसमें सेनेरिया मार्टीमा है यूफ्रेशिया है तो ये सारे जो है एक ही मेडिसिन में जो है मिली हुई है और ये जो आई फ्लू वाला प्राबलम देखने को मिल रहा है उसमें बहुत ही सही तरीके से कार्यक कर रही है दोस्तों यह 10 ml के पैक में भी आपको मिल जाएगा और 5 ml के भी पैक में मिल जाएगा है दोस्तों यह जो है 10 ml के ही पैक में पहले आता था लेकिन अभी कमपनी ने हाल ही फिलाल में 5 ml का भी एक पैक लांच किया है जो पी आप जा करके किसी भी होमियो श्टोर से खरीच सकते हैं और i-flu जो भैल रही है बीमारी इसको तुरंद जो है क्योर कर सकते हैं इस दवा के द्वारा दोस्तों इस दवा को लेना कैसे है दोस्तों अगर आपको i-flu है दोस्तों तो दिन में आप इसको 2 से 3 बूद 3 से 4 बार दिन में डाल सकते हैं तो आप इसे 4-4 गंडे पर डिवाइट कर दीजिए और 2-3-3 बूद जो है 2-2 बूद ही अगर डालते हैं 4 बार तो यह जो है काफी अच्छा रेजल्ट देगी और आपको जो i-flu वाला प्राब्लम है हुआ जो है काफी जल्दी ठीक हो जाएगी दोस्तों इस बीमारी में कुछ लोग घवरा जा रहे हैं तो इसमें घवराना बिल्कुल भी नहीं है अगर आप i-bright की इस medicine को दोस्तों basically regularly normal तरीके से जैसे मैंने बताया है यूज कर लेते हैं तो यह जो i-flu वाली प्राब्लम है बेजीजक दोस्तों दूर हो जाएगी इसमें जो है कोई प्राब्लम आपको नहीं होगी तो यह थी दोस्तों i-bright और i-flu से सम्मंदित संपूर्ण जानकारी दोस्तों दी गई जानकारी अगर आपको अच्छी लगी हो तो दोस्तों चैनल को जरूर सस्क्राइब करिएगा वीडियो को लाइक करिएगा और बेल आइकन जरूर दबाईएगा मिलते हैं अगले वीडियो में दोस्तों तब तक के लिए जय हिन जय भारत